नमस्कार, वनइंडिया हिंदी में आपका स्वागत है। मैं हूं शिखा धूरिया। दिल्ली में आज से बिना ड्राइवर के मेट्रो ट्रेन दौड़ेगी। देश में ऐसा पहली बार होगा जब बिना ड्राइवर के कोई ट्रेन या मेट्रो पटरी पर दौड़ेगी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज दिल्ली मेट्रो की मजेंटा लाइन पर भारत की पहली driverless metro train को हरी झंडी दिखाएंगे। इसके साथ ही आधुनिक प्रौद्योगिकी के इस्तेमाल से भारत में परिवहन यातायात के एक नए युग का आगाज होगा। देश की पहली ड्राइवरलेस ट्रेन का सफर 37 किलोमीटर का होगा। दरअसल दिल्ली मेट्रो दिल्ली एनसीआर में अपने रेल नेटवर्क का विस्तार कर रही है। पीएमओ ने जानकारी दी है कि ड्राइवरलेस ट्रेन पूरी तरह से ऑटोमेटिक होगी और मानवीय गलतियों की आशंकाओं को खत्म करेगी। आपको बता दें, देश की पहली driverless train Delhi metro के मजेंटा लाइन और पिंक लाइन पर चलाई जानी है। पहले चरण में ड्राइवरलेस ट्रेन कुल 37 किलोमीटर की दूरी मजेंटा लाइन पर जनकपुरी पश्चिम से नोएडा के बोटेनिकल गार्डन मेट्रो स्टेशन के बीच दौड़ेगी। पीएम मोदी आज सुबह 11 बजे वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए दिल्ली मेट्रो की मजेंटा लाइन पर देश की पहली driverless metro train को शुरू करेंगे। इसके साथ ही एयरपोर्ट एक्सप्रेस लाइन पर पूरी तरह से परिचालन नेशनल कॉमन मोबिलिटी कार्ड सेवाओं को भी लॉन्च करेंगे। आपको बता दें कि इसके बाद साल 2021 में पिंक लाइन में 57 किलोमीटर तक ड्राइवरलेस मेट्रो ट्रेन चलाने की योजना है, जो मजलिस पार्क से शिव विहार तक की दूरी तय करेगी। इस तरह से कुल 94 किलोमीटर तक ड्राइवरलेस ट्रेनें दौड़ाने की योजना है। अगर खासियत की बात करें तो आम मेट्रो की तरह ही ड्राइवरलेस ट्रेन में भी 6 कोच होंगे। हालांकि इसमें कई एडवांस तकनीक का इस्तेमाल किया गया है। ड्राइवरलेस ट्रेन की रफ्तार अधिकतम 95 किलोमीटर प्रति घंटा होगी। वहीं 85 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार के साथ ये अपना सफर शुरू करेगी। ड्राइवरलेस ट्रेन में 2280 यात्री एक बार में सफर कर सकते हैं। इसमें हर कोच में 380 यात्री सवार हो सकते हैं। ड्राइवरलेस मेट्रो ट्रेनें हाई रेजोल्यूशन कैमरे, remote handling, emergency alarm, real time monitoring train equipment और हाईटेक सुविधाओं से लैस होगी। DMRC के कार्यकारी निदेशक अनुज दयाल के मुताबिक driverless metro train Delhi NCR के निवासियों के लिए उनकी यात्रा को आरामदायक बनाएगा। उन्होंने ये भी बताया कि DMRC automatic train supervision system का मेट्रो पर इस्तेमाल करेगी। ड्राइवरलेस ट्रेन कंट्रोल रूम से ऑटोमेटिक ऑपरेट की जाएगी। ड्राइवरलेस ट्रेन में कैबिन नहीं होगा, कोच की डिजाइन नई होगी। सबसे खास फीचर ट्रेन के अंदर और बाहर लगे अत्याधुनिक कैमरे होंगे। सेंसर आधारित ब्रेक किसी भी हादसे के वक्त तुरंत लग जाएंगे।
आपको बता दें, दिल्ली मेट्रो 2002 में शुरू हुई थी, जिसे अब कुल 18 साल हो गए हैं। पहली बार इसका परिचालन 8 किलोमीटर लंबे शाहदरा और तीस हजारी के बीच शुरू हुआ था। आज की तारीख में 11 मेट्रो लाइन और 390 किलोमीटर नेटवर्क के साथ ही दिल्ली मेट्रो देश ही नहीं बल्कि विश्व का सबसे बड़ा मेट्रो नेटवर्क बन चुका है। इस खबर में फिलहाल इतना ही। तमाम अपडेट्स के लिए आप बने रहिए वनइंडिया हिंदी के साथ।